Season two episode five start होता है और हमें दिखता है कि चक उसके वाइफ के साथ है। वो अपनी वाइफ को खाना बनाने के लिए हेल्प कर रहा होता है। ये एक पास का सीन है जहाँ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से चक को दर्द नहीं होता, उसे कुछ बीमारी भी नहीं है। ये डिनर बना रहे होते हैं क्योंकि सॉल वहाँ आने वाला होता है। चक अपनी वाइफ को पहले ही बोल देता है कि तुम्हें अगर बोर वगैरह होने लगे तो तुम मुझे सिग्नल कर देना, मैं इसके लिए कुछ करूँगा। सॉल फिर वहाँ आता है और सॉल चक के लिए सिक्स पैक बियर लाता है। सॉल और वो सब अब डिनर कर रहे होते हैं। डिनर पर सॉल चौक के वाइफ से अपोलॉजी लेता है। वो बोलता है बोलता है कि मैं तुम्हारी वेडिंग पर नहीं आ सका। सॉल अब मेल रूम में काम कर रहा है तो अपना एक्सपीरियंस वहाँ बता रहा होता है। वो बोलता है कि मैं बहुत सारे लोगों से मिला और मुझे एक लड़की वहाँ पसंद आई है। ये Kim की वो बात कर रहा होता है। वो फिर ये भी बोलता है कि मैंने बहुत सारे लॉयर्स जोक्स वहाँ सुने हैं। वो चक की वाइफ को बहुत सारे लॉयर्स जोक वो सुनाना स्टार्ट कर देता है। चक की वाइफ को भी अच्छा लगता है और वो पूरे डिनर में बोर नहीं होती। सॉल लॉयर्स पर जोक कर रहा होता है, चक को वो पसंद नहीं आता। चक सब्जेक्ट चेंज करने की कोशिश करता है। फिर चक और उसकी वाइफ दोनों बेड पर होते हैं। बेड में उसकी वाइफ उसे बोलती है कि सॉल उसे पसंद आया। दिन फिर वही ख़त्म हो जाता है। फिर से हम सीरीज़ के प्रेजेंट में आ जाते हैं। सॉल अपने ऑफिस में होता है और कुछ टाइप कर रहा होता है। वहाँ फिर उसके एक कलीग आती है। वो बोलती है कि हमारे बॉस ने तुम्हें कुछ गाइडलाइंस देने के लिए मुझे बोला है। वो उसे सब सिखा रही होती है कि सॉल जो काम करता है उसमें वो करेक्शन कैसे करना है। एक सिस्टमेटिक वे से सॉल को अब काम करना है तो इसे वो सब बता रही होती है। सॉल उससे बोलता है कि हम एक कल कर सकते हैं, पर उसे छोड़ नहीं रही होती। तो सॉल बोलता है कि ठीक है अभी कर लेते हैं। सॉल बोलता है कि ठीक है हम अभी कर लेते हैं, पर मैं मेंस रूम जाकर आता हूँ। सॉल फिर वहाँ से भाग जाता है। इस सीन में हमें Kim दिखाई गई है, वो पेपर वर्क कर रही होती है बेसमेंट में। वहाँ कुछ इंटर्न्स भी होते हैं, वो उसे डर रहे होते हैं और घर नहीं जा रहे होते। फिर वो उसे बोलते हैं कि बारह बजने में सिर्फ दस मिनट है, क्या हम जा सकते हैं? Kim बोलती है कि मैं तुम्हारे बॉस वगैरह कुछ भी नहीं हूँ, तुम्हें जब जाना है तुम जा सकते हो। पर Kim वही रुकती है। फिर सॉल आता है। सॉल उसके बेसमेंट में आकर उसे बोलता है कि तुम्हें अब HHM पर केस डालनी है, तुमने इनके लिए इतने सारे साल दिए हैं और वो तुम्हें ऐसा ट्रीट कर रहे हैं, ये गलत है। तुम उन पर केस डाल सकती हो और तुम्हें अच्छा सेटलमेंट भी मिल सकता है। Kim उसे बोलती है अगर मैंने केस डाली और फिर भी मैं जीत भी गई, फिर भी मुझे कोई भी हायर नहीं करेगा, मुझे तुम्हारी हेल्प की ज़रूरत नहीं है। Kim एक सेल्फ सफिशिएंट वुमन है और वो उसे बोलती है कि मैं अपने आप को हेल्प करूँगी, तुम मुझे हेल्प नहीं करोगे। वो उसे बोलती है कि तुम अपने आप का देख लो, तुम तुम एक दिन तो निकालो रूल्स तोड़े बिना। सॉल उस पर प्राउड होता है और वहाँ से चला जाता है। नेक्स्ट डे Kim उसके जो कॉन्टैक्ट्स होते हैं वो सबको कॉल करती है। वो अब HHM के लिए उसे एक क्लाइंट लाना होता है। वो अगर एक बड़ा सा क्लाइंट ला दे तो उसे लगता है कि उसका फिर से प्रमोशन हो जाएगा, इसलिए वो बहुत ही एफर्ट्स उसमें डाल रही होती है। माइक अपने काम पर होता है, तब उसे अपनी डॉटर इन लॉ को कॉल आता है। उसने अपनी डॉटर इन लॉ को एक अच्छे से मोटेल में रखा हुआ होता है। उसकी डॉटर इन लॉ बोलती है कि तुम्हारी जो ग्रैंड डॉटर है वो बहुत ही मज़े कर रही है। वो अब स्विमिंग पूल में ही है और वो बाहर आने का नाम ही नहीं ले रही। वो उसे thank you बोलती है। माइक उसे बोलता है कि केली को तुम आज बाहर खाने के लिए लेकर जाओ। सॉल भी कोर्ट में आता है, माइक को हाई करके चला जाता है। जब वो कोर्ट रूम में आता है तो उसकी कलीग भी उसके साथ होती है। सॉल पर वो नज़र रख रही होती है, यानी कि वो कुछ गड़बड़ ना करे। सॉल फिर काउंटर पर जाता है और उसे केस के लिए एक डेट लेनी होती है। वो जो लेडी होती है वो बोल रही होती है कि तुम्हें आसपास की कहीं की डेट नहीं मिलेगी। सॉल उसे एक टॉय देता है और उसके बदले में उसे वो एक अच्छे से डेट देने वाली होती है, पर उसकी कलीग उसे अबस्टेन कर लेती है। वो बोलती है तुम ये नहीं कर सकते, ये इलीगल है। वो बोलती है कि तुम्हें जो डेट मिलेगी वो तुम ले लो। फिर वो काउंटर वाली उन्हें नेक्स्ट मंथ की डेट दे देती है। सॉल फिर वॉशरूम में जाता है, उसे असिस्टेंट डीए वहाँ मिलता है। जब सॉल पहले काम करता था, सोलो प्रैक्टिशनर था, तो उसके आगे पीछे वो घूमता था। सॉल उससे डील्स माँगता था और उसे सॉल के कंडीशन के बारे में सब पता था। अब उस असिस्टेंट डीए को मालूम है कि सॉल को अच्छा जॉब मिल गया है, तो उससे बातचीत करता है। वो बोलता है कि तुम्हें अच्छी सी कार मिली होंगी, तुम्हारा ऑफिस भी बहुत ही अच्छा होगा। सॉल भी सब हाँ बोलता है। सॉल को अपार्टमेंट वगैरह भी मिली है। ये सब सुनकर उसे बहुत ही जलन हो रही होती है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि Kim बहुत दिनों तक अपने कॉन्टैक्ट्स को कॉल करती रहती है। वो क्लाइंट मिलने के लिए बहुत ही डेस्परेट होती है और बहुत दिनों बाद एक्चुअल में उसकी फ्रेंड मान ही जाती है और उसे एक बड़ा क्लाइंट मिल ही जाता है। हावर्ड के साथ वो और उसके क्लाइंट की मीटिंग होती है। यह मीटिंग सक्सेसफुल होती है और उसे वो क्लाइंट मिलने वाला होता है। हावर्ड और वो जब बाहर होते हैं तो Kim बोलती है कि मैं फिर से अपने ओल्ड जॉब में काम पर लग जाती हूँ। हावर्ड बोलता है कि मैं किसी और को ये काम देना चाहता हूँ। वो उसका प्रमोशन फिर भी नहीं करता। Kim बहुत ही डिसअपॉइंटेड हो जाती है। हावर्ड फिर चक को मिलने आता है। चक को बोलता है कि हमें एक बहुत ही बड़ा क्लाइंट मिला है, वो सब पैसे एडवांस पर देने वाले होते हैं। चक ये सुनकर इम्प्रेस्ड हो जाता है। हावर्ड उससे बोलता है कि Kim ने ये क्लाइंट लाया था। चक बोलता है कि अब तो तुम उसका प्रमोशन कर दोगे। हावर्ड उसे फिर भी प्रमोशन नहीं देने वाला होता। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि चक रात में आकर अपने ऑफिस में काम कर रहा है। वो तो दिन में काम ही नहीं कर सकता, तो उसलिए अब उसने न्यू शेड्यूल बनाया है। वह काम कर रहा होता है, एक ऑफिस में आता है तो वह ऑलरेडी Kim होती है। Kim लाइट्स वगैरह वहाँ की बंद कर देती है। Kim बहुत ही लेट वहाँ काम कर रही होती है। फिर चक उसे बोलता है कि क्या तुम मेरे लिए एक कॉफ़ी बना सकती हो? वो खुद नहीं बना सकता क्योंकि वो इलेक्ट्रिसिटी पे चलता है। फिर Kim को वो अपने साथ कॉफ़ी पीने के लिए बोलता है। वो उसे बोलता है कि तुम जो सॉल के लिए कर रही हो वो भी मैं पहले करता था। वो मेरा भी ब्रदर था तो मैंने उसे बहुत सारे चांसेस दिए हैं, पर वो सुधरता ही नहीं। वो हमेशा हमें डिसअपॉइंट ही करता है। वो फिर उसे एक स्टोरी बताता है। हमारे जो फादर थे बहुत ही सिंपल मैन थे। उन्होंने बहुत पूरी लाइफ दूसरों के नीचे काम किया था। उनका एक सपना था कि वो अपना खुद का एक शॉप खोल ले। उन्होंने वो रियलिटी में भी किया। सॉल उस शॉप पे नज़र रखता था, वो काउंटर वगैरह संभालता था। मेरे फादर एक बहुत ही अच्छे आदमी थे। वो लोगों से हमेशा अच्छा ही बोलते थे और वो अपनी कम्युनिटी में बहुत ही एक्टिव थे।
उनका बर्ताव सबसे अच्छा था, इसलिए वो अच्छे बिजनेसमैन नहीं थे। उन्हें अपने बिजनेस में लॉस हो चुका था और मैं फिर उन्हें हेल्प करने के लिए आया। मैं कॉलेज के लिए बाहर चला गया था और उन्हें अपने बिजनेस में घाटा आ गया, तो मैं उन्हें हेल्प करने के लिए आया था। मैंने जब सब हिसाब वगैरह लगाया तो वहाँ से फोर्टीन थाउजेंड डॉलर्स गायब थे। वो सॉल ने गायब किए थे। मैंने अपने फादर को समझाने की कोशिश की कि सॉल चोरी कर रहा है, पर वो माने नहीं। उन्हें फिर वो शॉप उनकी सेल करनी पड़ी। छः महीने बाद ही हमारे फादर मर गए। उनके फ्यूनरल में सॉल से ज़्यादा और कोई नहीं रोया। वो उसे समझाता है कि सॉल एक बुरा आदमी नहीं है, पर वो अपनी हरकतों से बाज ही नहीं आता। वो Kim को बोलता है कि मैं हावर्ड से बात करूँगा, तुम बहुत ही टैलेंटेड हो और तुम्हें ऐसे मेल रूम में नहीं रहना चाहिए। तुम बहुत ही टैलेंटेड हो और तुम ऐसे बेसमेंट में काम नहीं कर सकती। तुम्हारा प्रमोशन हम फिर से कर देंगे। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि माइक ब्रेकफास्ट कर रहा होता है। वो जिस होटल में ब्रेकफास्ट कर रहा होता है उसी होटल में डॉन सलामांका भी आ जाते हैं। हमें एक्चुअल में डॉन सलामांका चलते हुए दिखे हैं, यानी उनके पैर अभी भी सलामत हैं। breaking bad में व्हील चेयर पर थे, यानी कि उनकी जो कंडीशन होती है वो रिसेंट होती है। इस सीरीज़ में हमें पता चलने वाला है कि उनके साथ क्या होता है, क्यों वो पैरालाइज्ड हो जाते हैं। डॉन सलामांका माइक से आकर बोलते हैं कि मेरा जो नेफ्यू है टूको, तो वो ज़रा हॉट ब्लडेड है, वो अपने आप को बॉक्सर समझता है, उसे उसे तुम्हें रिस्पेक्ट देना चाहिए था। डॉन सलामांका बोलते हैं कि मैं अपोलोजाइज करता हूँ उसकी तरफ से, वो जब बाहर निकलेगा तो मैं उसे भी माफ़ी मांगने के लिए बोलूँगा। वो डिज़र्व करता है जेल में जाना, पर वो आठ साल के लिए जेल में जाना डिज़र्व नहीं करता। डॉन सलामांका को टुकू को बचाना होता है, इसलिए वो माइक को ऑफर देता है। वो माइक को बोलता है कि तुम्हें अब बताना है पुलिस को कि जो गन टुको के पास थी वो उसकी नहीं थी, वो तुम्हारी गन थी। तुमने गन निकाली थी और टुको ने तुमसे वो गन छीन ली थी। इससे टुको के चार्जेस बहुत ही कम हो जाएंगे और वो उसे इतना आठ साल जेल में नहीं जाना पड़ेगा। इसके बदले में उसे सिक्स थाउजेंड डॉलर्स वो ऑफर करते हैं। माइक अब बड़े ट्रबल में होता है। यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है।